पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और टीएमसी अध्यक्ष ममता बनर्जी के एक बयान पर कांग्रेस और टीएमसी के बीच तल्खी बढ़ गई है। ममता बनर्जी कुछ दिन पहले विपक्ष को लामबंद करने की कोशिश में मुंबई गई थी, जहां उन्होंने एनसीपी प्रमुख शरद पवार, शिवसेना नेता संजय राउत और आदित्य ठाकरे से मुलाकात की थी। इसी के बाद अपने एक बयान में ममता ने कहा था कि अब कोई यूपीए नहीं है। ममता के इसी बयान पर Adhir Ranjan Chowdhury ने निशाना साधा और उन्हें आड़े हाथ लिया। News18 से खास बातचीत में अधीर रंजन चौधरी ने ममता के बयान को पागलपन करार दिया और कहा कि ममता क्या कहती हैं और टीएमसी के नेता क्या कहते हैं, उस पर कुछ भी बोलना ठीक नहीं है।
Mamata Banerjee कहीं क्या कहती है, पागलपन करते, उनकी अपनी मर्जी है। मैं किसी नेता या नेत्री को पागलपन पे टिप्पणी करना मुनासिब नहीं समझता। सदन के अंदर एक आम नुमाइंदे होने के नाते हमारा जो फर्ज बनते हैं वो फर्ज निभाने के लिए हम लोग हर संभव प्रयास करते हैं। उनका नेताओं का बहुत कुछ कहना हो सकता है, उनका नेताओं की ये भी कह सकते हैं कि हम गोवर्धन पर्वत सर पे उठा के ला सकते, मैं क्या करें।
टीएमसी नेता सौगत रॉय और सुखेंदु शेखर राय ने Adhir Ranjan Chowdhury को उनके बयान पर घेर लिया और उन्हें ही पागल करार दिया।
ममता बनर्जी विपक्ष के बैठकें कर रही हैं, लोगों के साथ कांग्रेस को नहीं ले रही, वो कह रहे हैं पागलपन है।
वो अधीर चौधरी अधीर चौधरी खुद पागल हो गए हैं। वो खुद पागल है, इसलिए वो पागल के जैसा व्यवहार कर रहे हैं।
तो देख सकते हैं किस तरह से ममता बनर्जी के बयान के बाद कांग्रेस और टीएमसी के बीच तलखी लगातार बढ़ती ही जा रही है। मुंबई पहुंची थी ममता बनर्जी विपक्ष को लामबंद करने और वहां पर उन्होंने एक बयान दिया था कि अब कोई यूपीए नहीं है। इसके बाद कांग्रेस की तरफ से Adhir Ranjan Chowdhury सामने आए, उन्होंने निशाना साधा और कहा कि ममता बनर्जी का यह बयान पागलपन है। और दूसरी तरफ अब टीएमसी के नेताओं ने भी कांग्रेस के इस बयान पे रिएक्शन देना शुरू कर दिया है। तो लगातार कांग्रेस और टीएमसी के बीच तलखी बढ़ती जा रही है। विपक्ष एकजुट होने की कोशिश कर रहा है। ममता बनर्जी की कोशिश है कि वो विपक्ष के तमाम दलों को लीड करे। हालांकि कांग्रेस के साथ उनका गठबंधन अभी नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि जिस तरह से वो कांग्रेस नेताओं से ना मिलकर शरद पवार से मिल रही हैं, शिवसेना के नेताओं से मिल रही हैं, उसको देखकर भविष्य में नई राजनीति के संकेत भी मिल रहे हैं। लेकिन इस बात से कांग्रेस साफ तौर से खफा नजर आ रही है और आज उसकी मिसाल Adhir Ranjan Chowdhury के बयान से देखने को मिली। उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी ने जो बयान दिया है वो पागलपन उनका दर्शाता है। उसके बाद फिर जवाब देना भी टीएमसी के नेताओं ने शुरू कर दिया।